Hello Students, MTCC परवार में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपका भूपे शर्मा और आज हम लोग देखने वाले हैं किसी भी चेन को फोल्ड कैसे किया जाता है लास्ट वीडियो में हम लोगोंने देखा था कि चेन को अनफोल्ड कैसे किया जाता है जैसे कि हम लोग चेन सर्वेंग जब करते हैं तो सबसे पहले हम लोग को चेन को खोलना होता है यानि कि उसको अनफोल्ड करना होता है ऐसे ही जब survey हमारा खतम होता है यानि कि chain survey को जब हम लोग खतम कर देते हैं तो हमें chain को क्या करना होता है fold करना होता है यानि कि उसको बाध कर रखना होता है तो आज हम लोग देखेंगे chain को fold कैसे किया जाता है तो जैसे कि हमें कोई भी chain को जैसे कि हमें fold करना है टीक है तो single or double fold मैं last video में बता चुका हूँ क्या होता है तो पहले हम लोग देखते हैं इदर जैसे कि माल लीजी एक chain यह है और एक chain यह हूँ है यह हमारी दो chain है तो जिस वैसे हम एक chain को हम लोग single fold करेंगे और एक chain को हम लोग double fold करके देखेंगे तो जैसे कि माल लिजगे ये first जो chain है तो यहाँ पर हम लोग क्या करतें इस टाइब से बैठ जाते हैं और ये जो, इसका ये जो handle है, handle को अपने पेरों से दवा लेते हैं अब जैसे हम handle को पेरों से दवाएंगे तो ये हमारा ये हिसा टाइट हो जायेगा इसके बाद इस कड़ी को हम लोग को इस टाइप से रखना है और एक कड़ी को हमें इस टाइप से फोल्ड करना है और दूसरी कड़ी को हमको इस टाइप से फोल्ड करना है फिर यही करिया हम तब तक दोराते हैं जब तक हमारी चेंज क्या है फोल्ड ना हो जाए पूरी झाल झाल जैसे कि आप देखिए यह हमारी चेन हो चुकी है है फिल फोल्ड अब यहां देखिए इसे हम लोग फी ते की मदस्ते या किसी इसी की मदस्ते भाण देते इसे के साथ यह हमारा बंडल हो गया है अभी हम लोग उने देखा था कि हम लोग को जो हमारी चेन है सिंगल फोल कैसे करते हैं अब हम लोग देखने वाले को उसको भी यही पर पकड़ लेंगे यह जैसे कि हम लोग अगर देखें सामने यह जो हमारी जो चेन है यहां पर यह जो चेन है पूरी की पूरी क्या हो गई है डवल हो गई है यानि कि धोरी हो गई है यहां से आपर देख रहा है कि यहां पर हमारी पूरी की पूरी चेन डवल हो गई है अब जैसे कि हम लोग लास्ट पॉइंट पर आएंगे तो यहां द देवाइड हो जाएगी यानिकि 10 ओर 10 मेटर अब हम लोग क्या करते हैं इसको डवल फोल करते हैं हम लोग को क्या करना सबसे पहले यह चुझ दो डौना है इनको अपने परू से दबा लेना है इस टाइप से उसके बाद शेन को ऐसे पकट के zg इसको हमें पूल करते हुए चल लिए सबस्केए , शीज़कि शीने का इसी तर फोल्ड में हमें हमें थोड़ा सा टाइम जदा लगता है यानि टाइम जोटा है ज्यादा offended लेकिंडबल स्वेशिव जो ते नि सव में हमें लेख वो जाती है और इसमें में अरन आवन भी हमेंjs हमें और दवल पुल कर तिव रखते हैं उसमुस को कि जूच fiquei हां आऊ sockून इसको अब मोम किसी भी रस्स्या ही सूता से भान तोब यहाँ पर देखिए और यहां पर यह देखिए हमारे वो लास्ट में आए हैं यानि कि इसे हम लोग बोलते हैं डवल फोल्डिंग औफ चैन मैं आसा करता हूँ आज की वीडियो आपको समझ में आई होगी यानि किसी भी चैन को हम लोग सिंगल फोल्ड कैसे कर सकते हैं या किसी भी चैन को हम लोग डवल फोल्ड कैसे कर सकते हैं आपको समझ में आया होगा अगर आपको अभी भी किसी प्रकार का डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं यानि कि अपने कुश्चन्स को पूछ सकते हैं इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद चाहिंद